जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 15 जनवरी और 16 जनवरी 2023 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में, आपके जीवन में होने वाले हर एक बदलाव के बारे में, छोटे बड़े हर बदलाव के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 15 जनवरी ये रविवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है। चित्रा नक्षत्र रहेगा पूरा दिन। सुकर्मा नाम का योग सुबह साढ़े ग्यारह तक, उसके बाद धृति नाम का योग बनेगा। अब चंद्रमा की जो स्थिति है वो है तुला राशि में। चंद्रमा तुला राशि में विराजमान है आपके भाग्य भाव में। सूर्य मकर राशि उत्तर साढ़ा नक्षत्र में, यानी सूर्य का राशि परिवर्तन हो चुका है। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से बारह बजकर बावन मिनट तक है। अब 16 जनवरी का दिन, तो ये जो दिन है ये सोमवार का दिन है, सप्ताह का पहला दिन, और ये अष्टमी तिथि है, कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि। स्वाति नक्षत्र रहेगा। धृति नाम का योग सुबह तक, उसके बाद शूल नाम का योग बनेगा। चंद्रमा अपनी राशि तुला राशि में ही रहेंगे और सूर्य मकर राशि उत्तर साढ़ा नक्षत्र में। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का दोपहर बारह बजकर दस मिनट से बारह बजकर बावन मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे ये जो दिन है कैसे आपके लिए व्यतीत होने वाले हैं, किस तरह के बदलाव ये आपके लिए लेकर आने वाले हैं। तो पहले 15 जनवरी के बारे में जान लेते हैं। 15 जनवरी का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो ये छुट्टी का दिन है, रविवार का दिन है ये, और जो चंद्रमा की स्थिति है वो भी तुला राशि में है। तुला राशि यानी आपके भाग्य भाव में। भाग्य भाव में चंद्रमा की स्थिति बेहद शुभ है, क्योंकि यहाँ चंद्रमा को कोई पीड़ित नहीं कर रहा है। इसीलिए इस दिन चंद्रमा का विशेष रूप से प्रभाव आपके जो, आ, आपका जो भाग्य है उस पर बेहद शुभ तरीके से पड़ेगा। और आज इस राशि के कुछ लोगों को यात्रा पर जाने का योग भी बना हुआ है। ये यात्रा लंबी यात्रा भी हो सकती है और अगर ये कामकाजी यात्रा है तो आपके लिए बहुत फायदेमंद भी रहेगी, यानी आपको बड़े फायदे होने का योग भी है। यात्रा मंगलमय होगी।
और जिसके प्रति आप नियंत्रण कर रहे हैं, वो आपका कार्य सफल भी होगा। आज अपने दिमाग को थोड़ा आराम दें। छुट्टी का दिन है। कुछ लोगों के लिए आज का दिन कुछ नई चीज़ों को जानने के लिए, कुछ नए विषयों पर चर्चा करने के लिए रहेगा। आज आप अपनी ज़िंदगी का मज़ा भी ले पाएंगे। आपके कार्य में जो रुकावटें हैं वो रुकावटें दूर होंगी। हाँ, थोड़ा स्वास्थ्य का ध्यान ज़रूर रखें। स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। आज आप किसी अपने सच्चे प्रेम से भी मिल सकते हैं। प्रेम संबंध अच्छा रहेगा। अपने रिश्तों के बारे में काफ़ी गंभीरता से विचार करेंगे। अपने रिश्तों को अगर आप आगे लेकर जाना चाहते हैं, यानी आप अगर विवाह, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तो आज अपने रिश्ते को लेकर गंभीर रहेंगे और पुनर्विचार ज़रूर करेंगे। अगर आपने पहले भी डिसीजन लिया है तो आज फिर से पुनर्विचार करने का समय आपके लिए आ चुका है। कामकाजी जीवन की बात करें, देखिए जो दुकानदार हैं इस राशि के, उनके लिए आज का दिन काफ़ी व्यस्तता भरा रहेगा। धन संपत्ति के मामले में ठीक ठाक समय है। पारिवारिक स्थितियां बेहद अच्छी दिखाई दे रही हैं। अपने दिन को खास बनाने के लिए शाम को परिवार के साथ तो किसी अच्छी जगह आप जा सकते हैं, डिनर वगैरह की प्लानिंग कर सकते हैं। और इस बारे में भी काफ़ी सोच विचार करेंगे कुछ इस राशि के जातक कि दिन को कैसे अच्छा बनाया जाए। इसके लिए आपको अपने लिए समय भी निकालना होगा। अपने लिए, खुद के लिए समय निकालें जिसमें आप अपने वो कार्य कर सकें जिन्हें करने से आपको खुशी होती है। आप काफ़ी अच्छा महसूस कर पाएंगे ऐसे कार्यों को कर कर। जो इस राशि के व्यवसायी हैं उनके लिए भी दिन जो है वो ठीक रहेगा। आज आप सुबह दस बजे से और दोपहर के एक बजे तक इस बीच में आपके लिए काफ़ी लकी समय दिखाई दे रहा है। कोई या तो आपका कार्य बनेगा, कहीं से खुशखबरी मिलेगी, कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो आपके मूड को एकदम खुश कर देगा। तो ये चीज़ें आपके लिए बेहद मायने रखती हैं और ये आपके लिए अच्छी भी रहेंगी। घर परिवार के साथ काफ़ी अच्छा समय भी आप व्यतीत कर पाएंगे। अब बात करते हैं सोलह जनवरी के बारे में। सोलह जनवरी का दिन आपके लिए कैसा है? तो देखिए, चंद्रमा आज भी तुला राशि में है और आप में से आज अपनी क्षमता को मजबूत करने पर ध्यान देंगे। सकारात्मक दृष्टिकोण बनाए रखेंगे जिससे आप अपने भविष्य में आने वाली किसी भी कठिनाई को हल कर सकें। सुबह ग्यारह बजे के बाद आपके कई काम पूरे होने वाले हैं। ऐसे पेंडिंग काम जिनको आप करना चाहते थे लेकिन कर नहीं पा रहे थे, ऐसे काम आज आपके पूरे होने वाले हैं। बाकी इस समय आपकी अपनी रचनात्मकता और कार्यक्षमता का प्रयोग करने से आपको सम्मान मिलने के योग भी हैं अपने कार्य क्षेत्र में। इनका प्रयोग आप वित्तीय लाभ प्राप्त करने के लिए भी कर सकते हैं और भविष्य में आपको अपने उस संस्थान में, कंपनी में महत्वपूर्ण स्थान भी मिल सकता है। अगर आप फैशन डिज़ाइनर हैं, फैशन डिज़ाइनर का कोर्स कर रहे हैं या फिर आप इसमें कुछ जॉब कर रहे हैं, तो आपको कुछ नया करने की कोशिश करनी है। आपका माइंड काफ़ी अट्रैक्टिव होने वाला है, यानी ऐसी चीज़ों को नए नए विचार आपके मन में आने वाले हैं और नए विचार जब आपके जहन में आएंगे तो वो आपकी क्रिएटिविटी को बढ़ाने का कार्य करेगा, जिसकी वजह से आपको आगे बढ़ने के अवसर भी मिलेंगे। तो अपनी उस क्रिएटिविटी को ऐसे ही ना जाने दें, अपनी क्रिएटिविटी पर काम करें। या आपके कॉलेज में चाहे आपकी जॉब हो, उसमें आपका नाम ऊपर लेकर आ सकता है। कुछ लोगों के लिए आज निवास स्थान बदलने की भी संभावना बनी हुई है। या तो आप पुराना घर छोड़कर नए घर में जा सकते हैं, फ्लैट की जगह दूसरे बड़े घर में जा सकते हैं, लेकिन परिवर्तन के संकेत ज़रूर मिल रहे हैं। तो इसका आनंद लें, क्योंकि नया परिवेश आपको अच्छा लगेगा, पॉजिटिविटी आएगी, इसका भरपूर आनंद भी आप उठा पाएंगे। तो चीज़ों को आप मुश्किल बनाने की बजाय चीज़ों की सहजता पर ध्यान दें, यानी जो कुछ हुआ है वो आपके लिए बेहद शुभ है, आपके लिए अच्छे बदलाव को लेकर आया है। इसलिए इन चीज़ों पर आप ज़्यादा रिएक्ट ना कर कर उनको एक्सेप्ट करने का कार्य ज़रूर करें। बेकार के ख्यालों में ऊर्जा बर्बाद ना करें, बल्कि इसे सही दिशा में लगाएं। अतिरिक्त आय के लिए यानी एक्स्ट्रा इनकम के लिए अपने विचारों का सहारा लें, जो करना आप चाहते थे। जीवन साथी के साथ कुछ अच्छी बातें आपके लिए रहेंगी। तो अगर आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर कोई कार्य कर रहे हैं तो वहाँ अच्छे लाभ की उम्मीदें बन रही हैं और आज आपको कोई महंगा तोहफा भी मिल सकता है जो आपके चेहरे पर मुस्कान लाने में अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा। आज के दिन अगर कोई योजना आपने बना रखी थी तो उस योजना में आखिरी पल में बदलाव हो सकता है। वैवाहिक जीवन में स्थितियां काफ़ी अच्छी रहेंगी। अगर आपके संबंधों में थोड़ी बहुत कड़वाहटें भी आ रही थी तो वो भी दूर हो जाएंगी और रिश्ता बहुत अच्छा हो जाएगा। प्रेम जीवन पर भी चीज़ें जो हैं वो अच्छी रहेंगी। जो सिंगल लोग हैं उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं या ऐसी भी है कि आज आपका विवाह तय भी हो सकता है, यानी जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए आज का दिन विशेष रूप से खास होने वाला है। तुला राशि के चंद्रमा कहीं ना कहीं आपके लिए बेहद शुभ समय लेकर आए हैं। तो कुल मिलाकर ये जो दोनों चीज़ें हैं, दोनों ही दिन हैं, ये आपके लिए ठीक रहेंगे। इन दो दिनों को अच्छे से एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।